आप फेशन की बात कर रहेते हैं, फेशन की बात भी मेरे बात याद आ रही है, अमारे पडोस की लड़की की शादी भी, शादी होती ही उस लड़की ने जाती आलमारी में एक चणे की पोटली रखती, अस फ्रेंड बोले आप तुने आलमारी में एक चणे की पोटली क्यों तो बोली, वो क्या है जबन बाच्पन में नखेन का नोट प्योल कोई रख रखा नेहा धुपिया का एक बयान था कि बालीवड में आतो जिसमिया शारुखान मिटता है ब्रेटीनी स्पिरस ने एक दिन की शादी करके अपने पती को छोड़ दिया मल्दी का शिरावत ने निकोल किडमेन के बेती सुम्बनों का विश्वरिकार तोड़ दिया फिल्म इंडस्ट्रिय उगरवादियों के खेल बन गई मोनिका वेदी अबू सेलेंड की रखेल बन गई अरे बनना था तो जासी की राणी बनती जिसने अंगरेजों के सफनों को मटिया मेट कर दिया था अरे बनना था तो जासी की रानी बनती जिसने अंग्रेजों के सपनों को मटिया मेट कर दिया था और धन्य हवो हाडी रानी जिसने अपना शीश काटकर पती राओ चुडा को भेच कर दिया था अरे बनना था तो सावित प्रिवन्ती जो अपने मरत पती को जिवित कराने के लिए यम्राज के समक शड़ी रही और चोदह साल के वनवास के बाद विर्बिला लक्षमण के लिए पानी का गिलास लेकर खड़ी रही 14 साल के वनवास के बाद विर्विला लख्मन के लिए पानी का गिलास लेकर खड़ी रही मेरी एक शिकायत, मेरी एक लड़ाई है मेरी लड़ाई हिंदुस्तान की संसद में भी नहीं है मेरी लड़ाई पाकिस्तान से भी नहीं है मेरी लड़ाई हिंदुस्तान के मीडिया से है जब राजिव गांदी की जन्म दिन आता है तो अख़बार के पहले पन्ने पे छपा रहता है कि आज राजिव गांदी का जन्म दिन है जब इंदरा गांदी का जन्म दिन होता है तब छपा रहता है में इन प्रस्ट पे किया जिन्दरा गांधी का दन दिन है हर नोट पे गांधी जी की तस्वीर होती है मैं एक बात पूछना चाहता हूं पूरे दुस्तान से क्या किसी नोट पर भगत सिंग और चंदरशेखा राजात का हक नहीं था सुना देना चाहता हूं कि सिंगों की शक्ती को चूहों ने तोल लिया है कश्मीर में आतंक वादियों ने विध्याने खोल लिया है वे जन्ता के दिलों में तहशत का आलम जगा रहे हैं और दिल्ली के मंत्री शीला की जवानी पर ठुनके लगा रहे हैं कि हमने प्रेप क्यांगदी कुट में पविस्थरता की आहूती दी होती तो संस्कारों का खूनी खेल करने की हिम्मत नहीं होती हमने मुठभेड में दो-चार दरिंदों को गोली मारती होती तो रवस्था की हत्यारों से जेल भरने की हिम्मत नहीं होती और हमने दीवारों पर रानी मुखर जी की जगए जासी की रानी के चित्र लगाये होते तो मोनीका बेदी तेरी अबू सलेम की रखेल बनने की हिम्मत नहीं होती लेकी लिए कड़वा सच निकला मोनीका बेदी और अबू सलेम पकड़े गए परताओ दवराहं पच निकला जब हिंदुस्तान में इतने में स्फोट हुए और कोई नहीं बोला एक सेनित का सरकटा वापस नहीं आया हिम्मराज का तब मुझे तुफेल चतुरवेदी जी की चार नाई ने याद आती है कि बुलंदी की फिजा सिंतों का जादू तोड़ देती है हवा उड़ते हुए पंची के बाजू तोड़ देती है और सियासी भेडियों थोड़ी बहुत गेरत जरूरी है तब आयख तक किसी मोके पे घुमरू तोड़ देती है कि हमने रेशम के कच्चे थागे बनाये थे कूनी पंदू को जकरने में हमने सोला साल लगा दिये दाउद अबराहं को जिंदा फकरने में इसलिए इन नर्भक्षी भेडियों की तरफ खोखार शेरों को आगे बढ़ जाने दो सीमा के आतन की अड़ों तक सेना चड़ जाने दो और एक अंग्रेज हिंदुस्तान आया एक चिडिया गर को देखने गया उस अंग्रेज को देखकर एक कुट्ता भूखने लगा अंग्रेज ने अपनी जेब में से बिस्केट निकाले उस शेर को डाल दिये लेकिन शेर ने बिस्केट नहीं खाए क्योंकि मजबूरी थी उस शेर की कि उसके गले में जंजीर बंदी हुई थी तब सिग्रेज काकश खीतते हुए उस अग्रेज ने किपड़ी की कि इंडिया एक ऐसा मुल्क है जहां तलवे चाटने वाले कुट्ते बाजार में खुमते हैं और दाढने वाले शेरों के गले में जंजीरे टालती चाती है झाल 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 झाल